नमस्कार, मैं सोनल और आज मैं आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी कोल्ड सैंडविच की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि प्रोटीन से भरपूर है। काफ़ी बार हमें कुछ रिफ्रेशिंग और लाइट खाने की इच्छा होती है पर समझ नहीं आता है क्या खाएं, तो एक बार इस सैंडविच को ज़रूर ट्राई कीजिए। सबसे पहले एक बोल में 100 ग्राम हंकड़ ले लीजिए, उसमें बारीक कटा हुआ खीरा डाल लीजिए और उसके बीज निकाल लीजिए। बारीक कटा प्याज डालना है, एक कद्दूकस किया हुआ गार्लिक की कली डाल लीजिए, स्वाद अनुसार नमक, ताज़ा कुटी काली मिर्च, एक से दो चम्मच नींबू का रस, एक चॉप किया उबला आलू डाल लीजिए, एक चम्मच इटालियन बेसिल और ऑलिव ऑयल को पीस कर उसका पेस्ट डाल लीजिए। आप चाहें तो पुदीना या धनिया की चटनी भी डाल सकते हैं और बेसिल को स्किप कर सकते हैं। आपको किसी भी फ्रेश हर्ब का इस्तेमाल करना है ताकि वो रिफ्रेशिंग टेस्ट आए। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब फ्रेश ब्रेड की स्लाइसेस लेनी है और उन पर बटर लगा लीजिए। अब हमने जो स्टफिंग तैयार की है उसे इस पर लगाकर सैंडविच बना लीजिए। सैंडविच कट कर लीजिए और इसे एंजॉय कीजिए। सैंडविच में खास ध्यान रखना है कि ब्रेड बिल्कुल सॉफ्ट और फ्रेश होनी चाहिए और सैंडविच की स्टफिंग चिल्ड होनी चाहिए, तभी सैंडविच में मजा आएगा। अब इस रिफ्रेशिंग सैंडविच को चाय या कॉफी के साथ एंजॉय कीजिए।